तो आज का आपका टॉपिक है gonorrhea. gonorrhea एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है जहां से आपको दो से पांच मार्क्स का क्वेश्चन बनता है। बात करें gonorrhea की तो gonorrhea एक सेक्सुअल ट्रांसमिटेड disease है और ये आपको तीन सिलेबस में दे रखा है, bsc nursing, b pharmacy और बीएससी। तो तीनों जगह पर आपको तीनों सिलेबस में gonorrhea दे रखा है। और इस लेक्चर में हम देखेंगे कि gonorrhea होता क्यों है, होता किससे है, gonorrhea होने पर क्या-क्या साइन एंड सिम्टम्स आते हैं, उसका ट्रीटमेंट क्या है, उसका प्रिवेंशन क्या है। तो कंप्लीट लेक्चर gonorrhea का हम देखने वाले हैं। साथ ही साथ ये देखेंगे कि gonorrhea जो है स्प्रेड कैसे होता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के लेक्चर को।
अगर आपको और लेक्चर देखने हैं तो मैंने प्लेलिस्ट की लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दे रखी है, और अगर आपको नोट्स डाउनलोड करने हैं पीडीएफ फॉर्मेट में तो आप TELEGRAM से जुड़िए। वहां पर मैंने आपको व्हाट्सएप के बारे में बता रखा है, व्हाट्सएप ग्रुप के बारे में। आप व्हाट्सएप ग्रुप फीचर से जुड़िए और वहां से आप नोट्स को डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलो शुरू करते हैं आज का लेक्चर।
तो जैसा कि मैंने आपको इंट्रोडक्शन में बताया कि gonorrhea एक सेक्सुअल ट्रांसमिटेड disease है, जिसको हम शॉर्ट में बोलते हैं S T D, sexual transmitted disease. Okay, और ये जो gonorrhea है ये बैक्टीरिया करता है। कौन सा बैक्टीरिया? निसेरिया gonorrhea. क्या नाम है? निसेरिया gonorrhea. इस नाम का जो बैक्टीरिया होता है वो ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया होता है जो कि आपको gonorrhea करता है। तो gonorrhea किससे होता है? एक बैक्टीरिया से होता है। उस बैक्टीरिया का नाम क्या है? निसेरिया gonorrhea. और ये एक तरह का ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया है। तो सपोज मैं आपके लिए यहाँ पर बैक्टीरिया बना देता हूं, ये है बैक्टीरिया। ओके, और ये ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया है और इस बैक्टीरिया का नाम है निसेरिया gonorrhea. तो ये बैक्टीरिया क्या करेगा आपको? gonorrhea करेगा। सीधी सी बात है। तो gonorrhea होता किससे है? एक बैक्टीरिया से होता है जिसका नाम है निसेरिया gonorrhea, और ये एक ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया है जो कि राउंड शेप का होता है। ये सारा इंट्रोडक्शन आपको याद रखना है, क्योंकि अगर आप पढ़ रहे हो कि gonorrhea, तो gonorrhea होता किससे है? बैक्टीरिया से। बैक्टीरिया का नाम निसेरिया gonorrhea, बैक्टीरिया की शेप राउंड शेप, बैक्टीरिया कैसा है? Gram negative. सारी डिटेल होनी चाहिए बैक्टीरिया से रिलेटेड, क्योंकि वो बैक्टीरिया gonorrhea कर रहा है और उसका नाम क्या है? निसेरिया gonorrhea. चलिए अब मैं बात करूं इस बैक्टीरिया की, तो ये जो बैक्टीरिया है निसेरिया gonorrhea, ये दो तरह से स्प्रेड होता है। एक होता है हॉरिजॉन्टल, जिसको मैं शॉर्ट में लिख रहा हूं एच जेड, और एक होता है वर्टिकल।
वर्टिकल। ओके, वर्टिकल का मतलब होता है मदर से प्लेसेंटा में ट्रांसफर होना। मान लो किसी मदर को gonorrhea है, ठीक है, किसी प्रेग्नेंट वुमेन को, यहाँ पर मैं वुमेन बनाता हूँ, ये प्रेग्नेंट है, तो प्रेग्नेंट वुमेन को gonorrhea है, तो प्रेग्नेंट वुमेन से जो बच्चा है उसमें भी gonorrhea का बैक्टीरिया चल जाएगा with the help of placenta. आपको याद होगा कि मदर से बेबी कैसे कनेक्ट होता है। सपोज दिस इज मदर, यहाँ पे मैं बना देता हूँ, ये मदर है और यहाँ पर जो है बेबी है। तो अगर मैं देखूं कि यूटेरस में बच्चा कहाँ पे अटैच होता है, यूट्रस में, मैंने रिप्रोडक्शन में बताया था आपको। तो suppose this is uterus and this is the baby, यहाँ पर जो है बेबी है ये। तो ये कैसे कनेक्ट होते हैं, ये कनेक्ट होते हैं प्लेसेंटा के थ्रू। ध्यान से सुनो, ये जो बेबी है ये मदर के यूट्रस में प्लेसेंटा के थ्रू कनेक्ट होता है, P L S C E N T A, placenta. तो यहाँ पे क्या होगा, ये मदर को अगर gonorrhea है तो gonorrhea का बैक्टीरिया जो है प्लेसेंटा के थ्रू बच्चे में भी जा सकता है। तो ये दोनों तरह से स्प्रेड होता है। एक तो होता है हॉरिजॉन्टल, जिसको मैं शॉर्ट में लिख रहा हूं एच जेड, और एक होता है वर्टिकल, जिसको मैं शॉर्ट में लिख रहा हूं वी टी। तो वर्टिकल का मतलब होता है मदर से बच्चे में, सन में, या बेबी बोल लो आप, ठीक है। तो मदर से बेबी में जा रहा है प्लेसेंटा के थ्रू, तो उसको हम कहेंगे वर्टिकल ट्रांसमिशन। और हॉरिजॉन्टल ट्रांसमिशन का मतलब है बाहर से कहीं आ रहा है, जैसे म्यूकस से आ रहा है या फिर आप ब्लड ट्रांसफ्यूजन कर रहे हो उससे आ रहा है। तो यहाँ पर ये दो तरह से स्प्रेड होता है, ध्यान रखना। ये जो gonorrhea है ये दो तरह से स्प्रेड होता है, हॉरिजॉन्टल एंड वर्टिकल। और वर्टिकल में क्या होता है, मदर से बेबी में जाता है वाया प्लेसेंटा। और हॉरिजॉन्टल का मतलब क्या होता है, हॉरिजॉन्टल का मतलब होता है एक्सटर्नल फैक्टर से आ रहा है। तो ये मैं आपको जब पीडीएफ शेयर करूंगा तो वहां पे लिख दूंगा मैं, spread both horizontal as well as vertical. Vertical का मतलब मदर से प्लेसेंटा, हॉरिजॉन्टल का मतलब बाहर से आ रहा है। चलिए, doesn't survive well on outside the body. और ये जो निजेरिया gonorrhea है ना, ये आउटसाइड द बॉडी ज्यादा अच्छे से सर्वाइव नहीं कर पाता, इसको सर्वाइव करने के लिए बॉडी चाहिए, एक होस्ट चाहिए। चलिए आगे चलते हैं। अब देखिए कंडीशन मैं आपको बताता हूं, अगर gonorrhea होने के चांस है तो वो मेन से वुमेन को 50% है। अगर मान लो मेन है यहाँ पर और यहाँ पर फीमेल खड़ी है, मेकअप करूँ क्या फीमेल का, चलो रहने देते हैं, दिख ही रही है कितनी प्यारी सी है, ठीक है। तो मेन से अगर मेन को gonorrhea हुआ तो मेन से फीमेल में gonorrhea होने के चांसेस 50% होते हैं। अगर इस इंसान को gonorrhea है तो फीमेल में gonorrhea होने के चांसेस 50% है। पर अगर वहीं इस फीमेल में, अगर वुमेन में gonorrhea है तो मेन को होने के चांसेस सिर्फ 20% ही होते हैं।
कितना बड़ा डिफरेंस है। अगर आदमी को gonorrhea है तो औरत को gonorrhea होने के 50 परसेंट चांस है, और अगर वुमेन को gonorrhea है तो सिर्फ मेन को होने के 20 परसेंट ही चांस है। ये बात ध्यान रखना, क्योंकि यहाँ पर म्यूकस ज्यादा होता है वुमेन में, तो ये ज्यादा कर नहीं सकती मैन को, पर मैन तो सीधा इंसेमिनेशन करता है, तो उस चक्कर में क्या होता है, सेक्सुअल ट्रांसमिटेड disease ज्यादा फैलने के चांस होते हैं। तो मेन से वुमेन में फैल सकती है पचास परसेंट, पर वुमेन जो है वो मेन को बीस परसेंट ही चांस है कि gonorrhea करेगी। तो यहाँ पे लिखा भी हुआ है मैंने statement, higher chance women become infected from a man. एक मैन से वुमेन कितने परसेंट इन्फेक्ट हो सकती है, पचास परसेंट। पर अगर वुमेन कितना करेगी, वुमेन से बीस परसेंट ही इन्फेक्ट कर सकती है मैन को। क्लियर है? अब देखिए साइट ऑफ एंट्री क्या क्या है। जो gonorrhea का बैक्टीरिया होता है निजेरिया gonorrhea, वो फैल सकता है वेजाइनल म्यूकस से, यूरेथ्रल म्यूकस ऑफ पेनिस से, mucus of the throat and mucus of the rectum. Rectum का म्यूकस, थ्रोट का म्यूकस, पेनिस का म्यूकस, यूरेथ्रल का म्यूकस, वेजाइना का म्यूकस, इन सब के म्यूकस से ट्रांसमिशन होता है निजेरिया gonorrhea का, जो कि करता है हमें gonorrhea. निजेरिया gonorrhea बैक्टीरिया का नाम है, इसका ट्रांसमिशन होता है और इसका ट्रांसमिशन हुआ तो हमें करेगा ये gonorrhea. तो ट्रांसमिशन मतलब ये फैलेगा कैसे? ये फैलता है वेजाइनल म्यूकस से, यूरेथ्रल म्यूकस से, मतलब पेनिस से, ठीक है, और mucus of the throat and mucus of the rectum. हमारे थ्रोट का म्यूकस, हमारे रेक्टम का म्यूकस, वेजाइनल का म्यूकस, पेनिस से जो सिक्रीशन हो रहा है वहां से, इन सबसे फैलता है निजेरिया gonorrhea. चलिए क्लिनिकल फीचर देखते हैं कि क्या-क्या चेंजेस देखने को मिलते हैं अगर आपको निजेरिया gonorrhea का अटैक हो चुका है तो। तो देखो क्लिनिकल फीचर का सीधा सा मतलब है कि क्या-क्या चेंजेस आएंगे बॉडी में जब निजेरिया gonorrhea का अटैक हो जाएगा। सपोज आप यहाँ पर खड़े हो, ठीक है, ये आप यहाँ पर खड़े हो और यहाँ पर है कोई बैक्टीरिया, और ये बैक्टीरिया जो है निजेरिया gonorrhea ही है, एन जी, और अगर इसने आपकी बॉडी पे अटैक कर दिया वाया ब्लड ट्रांसफ्यूजन, या फिर आपने कोइटस परफॉर्म किया, सेक्स परफॉर्म किया और महिलाओं को पहले से ही gonorrhea था, या फिर किसी फीमेल ने सेक्स परफॉर्म किया और मेल को पहले से ही gonorrhea था, तो कैसे भी ट्रांसमिशन हुआ, कैसे भी ये निजेरिया gonorrhea जो है बॉडी तक पहुंच गया। अब बॉडी में पहुंचने के बाद इसके सिम्टम्स आएंगे दो से सात दिन बाद। कब आते हैं बच्चों इसके सिम्टम? दो से सात दिन बाद इसके सिम्टम आते हैं। दिन बोल रहा हूं मैं, घंटे मत कर देना, दो से सात दिन बाद सिम्टम आते हैं। सिम्टम का मतलब है लक्षण, क्या क्या लक्षण आ रहे हैं इसके, ठीक है। तो दो से सात दिन बाद सिम्टम्स आते हैं। उस दो से सात दिन के पीरियड को हम कहते हैं इंक्यूबेशन पीरियड। क्या कहते हैं? Incubation period. तो जो इंक्यूबेशन टाइम है इसका वो दो से सात दिन का है।
और मेन में जो है प्रॉब्लम आती है बहुत ज्यादा। अगर मेन को निजेरिया gonorrhea है, मतलब निजेरिया gonorrhea का अटैक हो चुका है, मेन को अगर gonorrhea हो चुका है तो उसको डिस्चार्ज करने में, डिसयूरिया करने में काफी प्रॉब्लम आएगी। डिस्चार्ज का मतलब है कि अगर वो यूरिन का डिस्चार्ज करेगा तो भी उसे दिक्कत आएगी, सीमेन का डिस्चार्ज करेगा तो भी उसे दिक्कत आएगी। डिसयूरिया का मतलब है यूरिन को एक्सक्रीट आउट करने में डिस्कम्फर्ट होना, टॉयलेट जब वो करेगा तब उसे डिस्कम्फर्ट होगा बहुत ज्यादा। और ये क्यों हो रहा है? क्योंकि उसको gonorrhea है। तो देखिए नेक्स्ट पॉइंट में लिखा है ten percent can be asymptomatic. जो दस प्रतिशत जनता है वो एसिम्टोमेटिक भी हो सकती है, उनको कोई भी सिम्टम्स नहीं भी आ सकते हैं। पर अगर आपने gonorrhea को सही टाइम पे सही नहीं करवाया, सपोज आपको पता लग गया कि आपको gonorrhea है और फिर भी आपने लापरवाही दिखाई, उसका ट्रीटमेंट अगर आपने सही से नहीं कराया तो क्या-क्या कॉम्प्लिकेशन आ सकते हैं वो आप देखिए। आपका जो एपिडिडाइमिस है उसमें इन्फ्लामेशन हो जाएगा। इन्फ्लामेशन को हम बताते हैं आइटिस से। आइटिस का मतलब होता है इन्फ्लामेशन, और किसमें हो रहा है? एपिडिडाइमिस में। तो एपिडिडाइमिटिस लिखा हुआ है यहाँ पे। तो देखो यहाँ पे सेकंड पॉइंट में लिखा है प्रोस्टेटाइटिस। प्रोस्टेटाइटिस का मतलब होता है प्रोस्टेट में इन्फ्लामेशन। एपिडिडाइटिस का मतलब एपिडिडाइमिस में इन्फ्लामेशन। प्रोस्टेटाइटिस का मतलब प्रोस्टेट में इन्फ्लामेशन। ठीक है, अब नेक्स्ट देखिए, women can have vaginal discharge. हम सभी को पता है कि वुमेन्स में वेजाइनल डिस्चार्ज होते हैं। दैट्स वाई वुमेन जो है सिर्फ बीस परसेंट ही अफेक्ट कर पाती है मेन को। ठीक है, क्यों? क्योंकि उनके पास उनके डिस्चार्ज है, वेजाइनल डिस्चार्ज। और fifty percent will have mild और नो सिम्टम्स। यहाँ पर इस स्टेटमेंट का मतलब है कि जो पचास परसेंट महिलाएं होती हैं या तो उनमें बहुत ही कम सिम्टम्स आते हैं gonorrhea के, या फिर बिल्कुल ही सिम्टम्स नहीं आते gonorrhea के। मतलब जो महिलाएं होती है वो एसिम्टोमेटिक रहती है फिफ्टी परसेंट, उनमें सिम्टम्स ही नहीं आते gonorrhea के। पर अगर मैं वही बात करूं मेल्स की, तो मेल जो है मोर सिम्टोमेटिक है, मेल्स में सिम्टम्स ज्यादा आते हैं gonorrhea के। एक तरफ अगर मैं मेल को खड़ा कर दूं और एक तरफ अगर मैं फीमेल को खड़ा कर दूं तो फीमेल में सिम्टम्स नहीं आते। ठीक है, फिफ्टी परसेंट फीमेल में तो सिम्टम्स ही नहीं आते, या फिर बहुत माइल्ड आते हैं, बहुत कम आते हैं। पर वहीं अगर मैं मेल की बात करूं तो male are more symptomatic towards gonorrhoea. जब भी उन्हें gonorrhea होगा उनमें सिम्टम्स जो हैं काफी ज्यादा देखने को मिलेंगे एज कंपेयर टू फीमेल। और फीमेल में क्या है, वेजाइनल डिस्चार्ज है, जिसकी वजह से उससे ट्रांसमिशन भी कम होता है। चलिए कॉम्प्लिकेशन देख लेते हैं। वैसे तो हमने कॉम्प्लिकेशन देखे, जैसे एपिडिडाइमिस में इन्फ्लामेशन हो जाएगा, प्रोस्टेट में इन्फ्लामेशन हो जाएगा, और ये एपिडिडाइमिस प्रोस्टेट ये मेल के सेक्सुअल पार्ट है, और हमने कहा कि मेल में ज्यादा सिम्टम्स आते हैं तो वहीं तो इन्फ्लामेशन हो रहा है। चलिए कॉम्प्लिकेशन देखिए। पेल्विक इन्फ्लामेटरी disease पीआईडी, ओके, और वर्टिकल ट्रांसमिशन मैंने आपको बता दिया। वर्टिकल ट्रांसमिशन का मतलब क्या होता है? मदर से प्लेसेंटा के थ्रू बेबी में जा रहा है। अगर मदर को gonorrhea है तो वो बेबी को भी हो सकता है, क्योंकि मदर में gonorrhea है, मतलब मदर को इन्फेक्शन है किस बैक्टीरिया से? निजेरिया gonorrhea से। मदर की बॉडी में निजेरिया gonorrhea है और ये निजेरिया gonorrhea जो बैक्टीरिया है ये प्लेसेंटा के थ्रू, यहाँ पर ये जो प्लेसेंटा है इसके थ्रू निकल के बेबी तक पहुंच जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पर लिखा है ऑप्थेल्मिया नियोनेट्रम, मतलब ये एक ऐसी कंडीशन है जहां पर आंखें भी नहीं खुल पाएगी बच्चे की। ठीक है, चलिए, ये कॉम्प्लिकेशन थी कि बच्चे की आंख खुलना भी बंद हो जाएगी अगर मदर को बहुत ज्यादा gonorrhea है और उसकी बॉडी में बहुत ज्यादा gonorrhea फैल चुका है। यहाँ पर आपको ट्रीटमेंट बता रखे हैं gonorrhea के, जैसे कुछ ड्रग्स का नाम लिया हुआ है, यहाँ पर लिखा है सेफिक्सिम। नेक्स्ट पॉइंट में लिखा है what happen if gonorrhoea goes untreated, अगर gonorrhea को ट्रीट हमने नहीं करा तो और क्या हो सकता है। तो आप पढ़िए यहाँ पर, if a person is not treated for gonorrhoea there is a good chance of complication will occur. हमें पता है कि अगर gonorrhea का सही ट्रीटमेंट नहीं हुआ तो कॉम्प्लिकेशन आएगा। अब देखिए यहाँ पर वुमेन्स में क्या कॉम्प्लिकेशन आएगा, वही पेल्विक इन्फ्लामेटरी disease, एक पेनफुल कंडीशन होती है। और अगर फीमेल में पेल्विक इन्फ्लामेटरी disease हो गई तो फीमेल की फर्टिलिटी जाने के चांसेस भी होते हैं, फीमेल जो है इनफर्टाइल हो जाती है अगर फीमेल में पेल्विक इन्फ्लामेटरी disease हो गई तो। और ये पेल्विक इन्फ्लामेटरी disease हो क्यों रही है? gonorrhea के कारण। gonorrhea जो है बॉडी में फैल चुका है। और ये gonorrhea कैसे हो रहा है? निसेरिया gonorrhea के थ्रू। क्लियर है? तो यहाँ पर मैंने फीमेल बना रखी है, गरबे के लिए तैयार है ये। चलिए नेक्स्ट देखते हैं मेल कैसे सफर करेगा। तो मेल के टेस्टिकल स्वेलअप हो जाएंगे, पेनिस स्वेलअप हो जाएगा। ठीक है, स्वेलिंग आ जाएगी टेस्टिकल में, पेनिस में, और दोनों सेक्सेस सफर करेंगे। मेल भी सफर करेगा, फीमेल भी सफर करेगी। फीमेल में क्या होगा? पेल्विक इन्फ्लामेटरी disease, जिसकी वजह से उसकी फर्टिलिटी चली जाएगी। मेल में क्या होगा? स्वेलिंग हो जाएगी टेस्टिकल और पेनिस में। तो दोनों सेक्सेस जो है सफर करेंगे। और साथ में अगर ये बहुत ज्यादा बॉडी में फैलता जाता है तो आर्थराइटिस, बहुत गंभीर बीमारी है जॉइंट की, वो देखने को मिल सकती है। स्किन प्रॉब्लम्स हो सकती है और भी ऑर्गन्स में इंफेक्शन हो सकता है। और ये सब क्यों हो रहा है? क्योंकि निजेरिया gonorrhea नाम का जो बैक्टीरिया है वो पूरी बॉडी में धीरे धीरे स्प्रेड होने लग गया है और उसके स्प्रेड होने से आर्थराइटिस, स्किन प्रॉब्लम और कुछ अदर ऑर्गन में भी इंफेक्शन आ जाएंगे, इनके कंडीशन है। ओके, नाउ नेक्स्ट आपको यहाँ पे लिखा है what can be done to prevent spread. हम क्या क्या कर सकते हैं ताकि gonorrhea ना फैले। तो देखो सबसे पहले तो मल्टीपल सेक्स पार्टनर अवॉइड करो। हम एक हमारी एक, ऐसी योजना बना के चलो। मल्टीपल सेक्स पार्टनर रखोगे तो फिर दिक्कत आएगी। अब आप बोलोगे सर हम तो साइंस वाले हैं, यहाँ एक सेक्स पार्टनर ढूंढना बड़ा मुश्किल है, मल्टीपल सेक्स पार्टनर तो खैर छोड़ो, ठीक है, तो अपने तो होने से रहा। देखो यहाँ पर sexual relationship should be approached responsibly, responsibly बनाओ, ठीक है। सेकंड देखो यहाँ पर limit the number of your sex partner. अरे सर लिमिट द नंबर, यहाँ तो जीरो लिख दो आप, क्योंकि हम साइंस वाले हैं, ठीक है। यूज ए मेल और फीमेल कॉन्डम्स, हमेशा कॉन्डम्स का यूज करो, मेल कॉन्डम है फीमेल कॉन्डम अवेलेबल है, ठीक है। इससे आप सेक्सुअल ट्रांसमिटेड disease से बच जाओगे, जैसे काफी खतरनाक बीमारी एचआईवी वाली, एचआईवी लीड टू एड्स, और एड्स तो बहुत ही कॉम्प्लिकेशन disease है। तो ये सारी मैंने पढ़ा रखी है आपको, एड्स वगैरह मैंने काफी डिटेल में पढ़ाया है। अगर आपने एड्स का लेक्चर देख लिया ना तो आपके सारे कंसेप्ट क्लियर हो जाएंगे और जिंदगी भर काम आएगा वो लेक्चर, ठीक है। तो लिमिट में रखो सेक्स पार्टनर्स, मैं जीरो लिख देता हूँ यहाँ, ठीक है, दिल मत दुखाओ। सेक्सुअल रिलेशनशिप सोच समझ के बनाओ और मेल और फीमेल कॉन्डम्स का यूज करो। अगर आपको इन्फेक्शन हो जाए तो हैंड टू हैंड आप डॉक्टर से कंसल्ट करो, ऐसा नहीं है कि उसको बॉडी में स्प्रेड होने दो, क्योंकि अगर वो स्प्रेड हो जाता है तो फिर कॉम्प्लिकेशन आती है, जैसे arthritis, skin problem, other organ affect. तो ये था gonorrhea, ठीक है। gonorrhea के बारे में आपको छोटा ही क्वेश्चन बनता है, ज्यादा बड़ा क्वेश्चन बनता नहीं है, टू टू फाइव मार्क्स का क्वेश्चन बनता है, सिंपल सा क्वेश्चन बनता है यहाँ से। अगर आपको लेक्चर से रिलेटेड कोई भी डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। gonorrhea से ज्यादा मेजर क्वेश्चन बनता नहीं है, इसलिए मैंने आपको स्वीट एंड सिंपल एक्सप्लेनेशन दिया। जो मेजर क्वेश्चन है वो आपको एड्स, डायबिटीज, आर्थराइटिस, इन सब बड़े-बड़े टॉपिक से बनता है। और अगर आपको किसी भी disease से रिलेटेड डाउट है तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं, हम आपको उसके लिए लेक्चर अपलोड करके देंगे। TELEGRAM से जरूर जुड़ जाना, TELEGRAM से जुड़ना बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है और TELEGRAM पे आपको सारी अपडेट मिलेगी। व्हाट्सएप से जुड़ना है तो व्हाट्सएप से कैसे जुड़ना है, HOW TO JOIN PREMIUM, वो मैंने आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में TELEGRAM और प्रीमियम की लिंक बता रखी है। फॉलो करो प्रोसीजर और जुड़ जाओ, जुड़ोगे तभी नॉलेज बढ़ेगी। आई होप आपको लेक्चर क्लियर हुआ होगा। Subscribe and share for more. Have a nice day. Thank you.